हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के जीव विज्ञान के ऐसे प्रश्न को आपको बताने वाले हैं जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हर साल ये प्रश्न आता है। फ्रेंड्स, आपके जो प्रश्न आता है उसको आपको चित्र के माध्यम से समझाने वाले हैं, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने यह सवाल है और यही सवाल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आता है। मनुष्य की आहार नाल का नामांकित चित्र बनाइए तथा मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया को समझाइए। फ्रेंड, जब चित्र बनाने के लिए कहेगा तो ऐसे आपको साफ सुथरा चित्र बनाना है। चित्र बनाने के बाद उसके पाचन प्रक्रिया को आपको समझाना पड़ेगा। देखिए, ये आपको क्या होता है, मुख होता है जहाँ पे आप भोजन को लेते हैं तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, भोजन को चबाते हैं। और जो मुख में होता है आपका टाइलिन होता है, एक प्रकार का एंजाइम है जो उसके साथ आपको क्या होता है, भोजन के साथ मिल जाता है। यहाँ जब भोजन आप चबा लेते हैं तो भोजन क्या करता है कि आपका ग्रासनाल से होते, देखिए ये क्या होता है, ग्रासनाल होता है। ग्रासनाल से होते हुए आपका पहले अमाशय में आता है। अमाशय में आपका क्या होता है, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है और उसमें क्या होता है, अनेक प्रकार के एंजाइम होते हैं जिसके माध्यम से आपका भोजन का जो होता है छोटे-छोटे टुकड़ों में पचना स्टार्ट हो जाता है। फ्रेंड्स, इसके बाद आपका भोजन क्या होता है कि आपका जो कुछ पदार्थ ऐसे बच जाते हैं जो अमाशय में नहीं पच पाते हैं, तो वो क्या होता है कि ये आपका ग्रहणी से, देखिए ये वाला जो होता है भाग नहीं, ये ग्रहणी होता है, ग्रहणी से होते हुए आपका क्या आता है, छोटी आंत में। लेकिन फ्रेंड्स, इसका आने से पहले भोजन, जैसे भोजन नहीं उसको आता है तो यहाँ पे यकृत होता है, यकृत से पित्तरस और यहाँ से अग्न्याशय, जो ये वाला भाग है अग्न्याशय है, अग्न्याशय से इसमें क्या होता है, अनेक प्रकार जो रस होते हैं आपके भोजन मिल जाते हैं और ये आ जाता है छोटी आंत में। छोटी आंत में जब आता है फ्रेंड्स तो वो आपका भोजन यहाँ पे पूरा पूर्ण रूप से कहाँ पे अमाशय में जो छोटे-छोटे अपशिष्ट पदार्थ बचे होते हैं वो भी आपका यहाँ पे पच जाता है। पचने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से क्या होता है, ये आपका छोटी आंत, ये बगल में जो होती है बड़ी आंत होती है। बड़ी आंत में क्या होता है कि आपका भोजन नहीं पचता है, बस यहाँ पे क्या होता है जो उसमें पानी होता है ये आपको बड़ी आंत के द्वारा पानी को अवशोषित कर लिया जाता है। फिर इसके बाद फ्रेंड्स क्या होता है, जो आपका अपशिष्ट पदार्थ शेष बच जाते हैं वह गुदा द्वार के द्वारा बाहर निकल जाता है। इस तरह आपको पूरा समझाना पड़ता है कि पाचन प्रक्रिया कैसी होती है। चलिए फ्रेंड्स देखिए, आपको यहाँ पे देखिए पाचन कैसे होता है। तो पाचन वह प्रक्रिया है जिसमें बृहद अविलेय अणु भोजन छोटे जल में विलेय अणुओं में टूट जाता है, पाचन कहलाता है। फ्रेंड्स, जब आप मुख में आप बृहद मतलब मतलब बड़ा मतलब भोजन का टुकड़ा जब लेते हैं, जैसे रोटी चबाए या कुछ भी, तो आप भोजन तो बृहद बड़ा होता है, उसको क्या होता है कि जब वो मुंह में लेते हैं दांतों के द्वारा आप उसको चबाते हैं तो छोटे छोटे टुकड़ों में क्या होता है वो टूट जाता है और ये पूर्ण रूप से अमाशय में, अमाशय से होते हुए छोटी आंत में आके भोजन पूर्ण रूप से पचता है, तो उसे ही क्या कहते हैं, पाचन कहते हैं, ठीक है। अब देखिए पाचन कहाँ से स्टार्ट होता है, तो देखिए मनुष्य में जो पाचन होता है मुख से प्रारंभ होता है, आमाशय में सतत रूप से चलता है तथा छोटी आंत में पूर्ण रूप हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए आपका भोजन का जो पाचन होता है मुख से स्टार्ट होता है, होते हुए आपका आमाशय में आता है, आमाशय में इसका पाचन होता है, फिर इसके बाद छोटी आंत में इसका पाचन पूर्ण रूप से हो जाता है, ठीक है। अब देखिए इतना लिखने के बाद आप देखिए अब कैसे ये पाचन होता है, पूर्ण रूप से कैसे लिखेंगे। देखिए मुख गुहा में पाचन, यानी जब आप मुंह में अपना भोजन लेते हैं तो वहाँ पे कौन सी प्रक्रिया होती है, कैसे होता है, इसके बारे में देखिए। मुख गुहा में भोजन लार ग्रंथियों से स्रवित लार के साथ मिश्रित मिश्रित होता है। लार में टायलिन, सेलिवरी एमाइलेस तथा लाइसोजाइम होता है। ये स्टार्च मतलब होता है जो कार्बोहाइड्रेट ये सब भोजन कर रहे हैं उसको सिलेवरी जो एमाइलेज होता है किसमें तोड़ता है, माल्टोस में तोड़ देता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से जैसे आप मुख में क्या करते हैं, भोजन को लेते हैं, यहाँ पे चबाते हैं, यहाँ पे जो लार ग्रंथियाँ होती हैं उससे क्या होता है कि उसमें आपका एंजाइम, ठीक है, टायलिन जो होता है इसमें स्रवित होता है और ये भोजन के साथ आपका मिल जाता है और भोजन के साथ मिलने के बाद उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ता है। अब ये जब आता है तो ये ग्रसनल, ग्रसनाल से होते हुए अब सीधे कहाँ पे आ जाएगा, आमाशय में आ गया। देखिए जब ये आमाशय में आता है तो आमाशय में देखिए क्या होता है फ्रेंड्स, आमाशय में देखिए पाचन कैसे होता है। आमाशय की भित्ति में उपस्थित जठर ग्रंथियाँ जठर रस को स्रवित करती है, जिसमें हाइड एच सी एल होता है, मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, पाचन एंजाइम होता है तथा श्लेष्म होते हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या होता है कि जैसे ही यहाँ से ग्रा-, ग्रसनाल से होते हुए भोजन अब आमाशय में आता है तो आमाशय में अनेक प्रकार के क्या होते हैं, ग्रंथियाँ होती हैं, जिसमें से आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्रवित होता है, उसमें पाचक एंजाइम स्रवित होता है। ये एंजाइम आपके भोजन के साथ आपस में मिल जाते हैं। एच सी एल जो होता है भोजन को अम्लीय बना देता है, जिससे भोजन को सड़ने में सहायक होता है। फिर इसके बाद देखिए प्रोटीन पाचक एंजाइम अम्लीय माध्यम में कार्य करता है, जो यानी प्रोटीन का पाचन कौन होता है, एंजाइम के द्वारा फ्रेंड्स होता है। और जठर जाइपेज जो होता है वसाओं का पाचन करता है, यानी कि जो जठर जाइपेज होता है, जो वसा होता है आपका, उसका पाचन करता है। प्रोटीन का पाचन जो होता है एंजाइम करता है, ठीक है। या सी एल जो होता है अम्लीय जो भोजन होता है उसको क्या करता है, अम्लीय बना देता है, ठीक है। तो ये पॉइंट इसमें आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले पॉइंटों को देखते हैं कि भोजन का पाचन कैसे होता है। देखिए आमाशय में भोजन का पाचन होने के बाद अब क्या करता है कि ये किससे ग्रहणी से होते हुए आएगा छोटी आंत में। देखिए आपका छोटी आंत में भोजन कैसे आएगा उसको ध्यान दीजिएगा।
देखिए, अमाशय में जब भोजन का पाचन होता है, लेकिन कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अर्धपचित होते हैं, यानी पूर्ण रूप से नहीं पच पाते हैं, तो वह भोजन जठर रस से मिश्रित ग्रहणी से होकर छोटी आंत में प्रवेश करती है, ठीक है। यानी छोटी आंत में जब भोजन आता है तो वो क्या होता है कि जैसे देखिए फ्रेंड, यहाँ से आपका अमाशय हुआ, अमाशय में भोजन पच गया, कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अपचित होते हैं, तो ये ग्रहणी, देखिए ये जो वाला होता है ना, तो ये ग्रहणी होता है, ग्रहणी से होते हुए छोटी आंत में आता है, लेकिन छोटी आंत में तो आता है, लेकिन यहाँ पे आपके यकृत होता है और अग्नाशय होते हैं, इससे आपका रस स्रवित होता है, ये आपके जो भोजन अपचित भोजन होते हैं उसके साथ मिल जाते हैं। यही चीज़ लिखा गया है फ्रेंड्स कि अमाशय में अर्धपचित भोजन जठर रस से स्रवित मिश्रित ग्रहणी से होकर छोटी आंत में प्रवेश करता है। अग्नाशय से अग्नाशयी रस निकलता है, ठीक है, जो यह अग्नाशय था आपका फ्रेंड्स ना, ये अग्नाशयी रस और पित्त यकृत से होते हैं पित्त रस, यानी दोनों रस आपका भोजन में मिल जाते हैं। तो अग्नाशय से अग्नाशयी रस, यकृत से पित्तरस ग्रहणी में यकृत अग्नाशयी नलिका द्वारा उड़ेले जाते हैं, मतलब उसमें मिक्स हो जाते हैं ना। अगर उड़ेले जाते हैं का मतलब क्या होता है कि इसका मतलब होता है यकृत से क्या होता है, पित्तरस अग्नाशय से अग्नाशयी रस इसमें मिलते हैं तो उसे ही कहा जाता है उड़ेले जाते हैं ना, ये नलिकाएं होती इसके द्वारा उसमें मिल जाते हैं। अब देखिए अग्नाशयी रस में अग्नाशयी एमाइलेज, ट्रिप्सिन तथा अग्नाशयी लाइपेज होते हैं जो क्रमशः कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का पाचन करते हैं। देखिए जो अग्नाशयी रस में, जो अग्नाशयी रस में अग्नाशय एमाइलेज होते हैं, ठीक है, जो आपका यहाँ से देखिए आप अग्नाशय से जो मिल रहा है अग्नाशय रस ना, तो उसमें क्या होता है, एमाइलेज होते हैं, वो क्या करता है, ट्रिप्सिन का पाचन करते हैं, ठीक है। अग्नाशयी एमाइलेज जो होता है होता है और ट्रिप्सिन होता है, ये क्या है, तथा अग्नाशयी लाइपेज, यानी कि देखिए अग्नाशयी रस में से जो अग्नाशय एमाइलेज निकलता है, ट्रिप्सिन होता है, अग्नाशयी लाइपेज, ये आपके भोजन के साथ मिल जाते हैं। जब ये भोजन के साथ मिलते हैं, ये कार्बोहाइड्रेट को क्या करता है तथा प्रोटीन को और तथा वसा का, यही सब जो अग्नाशयी रस में से जो अग्नाशयी एमाइलेज होता है, कार्बो-, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, ट्रिप्सिन जो होता है प्रोटीन का, अग्नाशयी लाइपेज जो होता है, ये क्रमशः आपका भोजन का पाचन करते हैं। जो अपशिष्ट पदार्थ बचे भी रहते हैं सबका वो पाचन कर देते हैं। अब देखिए ये जब पाचन करते हैं तो इसको लिखेंगे कैसे। देखिए जो आपका भोजन में स्टार्च और ग्लाइकोज होता है वो आपका माल्टोज में कौन चेंज करता है, अग्नाशयी में जो लाइपेज होता है वो चेंज करता है, ठीक है। आपके भोजन में जो प्रोटीन की मात्रा रहता है वो प्रोटीन का पाचन कौन करता है, तो ट्रिप्सिन जो, अ, ट्रिप्सिन जो होता है वो क्या करता है, पेप्टाइड्स में चेंज करता है, यानी छोटे टुकड़े पेप्टाइड्स में चेंज कर देता है। और जो आपके भोजन में वसा होता है उसको पचाने का काम कौन, कौन करता है, अग्नाशयी लाइपेज जो होता है वो वसा को भी पचाने का काम करता है, जिसे अब चेंज किस में करता है, परिवर्तित ग्लिसराइड में कर देता है। तो इसको आप बाकायदा लिख लीजिएगा। अब देखिए इसके बाद क्या होता है कि जो पचित भोज्य पदार्थ सूक्ष्मांकुर द्वारा अवशोषित हो जाता है, बाद में रक्त के साथ विभिन्न शरीर के ऊतक में भेज दिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जैसे ही भोजन पचता है तो यहाँ से आपका रक्त जो होता है, रक्तों के माध्यम से भोजन के जितने, अरे, शरीर के जितने भी ऊतक होते हैं वहाँ पे भोजन को भेज दिया जाता है, पचे हुए भोजन को भेज दिया जाता है, जिससे आपको शक्ति मिलती रहती है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, इसे यहाँ पे भोजन जैसे ही पच गया, अब पचने के बाद भोजन के साथ में जल की मात्रा अधिक मात्रा में होती है तो उसका क्या होता है, तो ये बड़ी आंत जो होता है ना, तो बड़ी आंत, यहाँ पे बड़ी आंत में एक चीज़ ध्यान रखें, बड़ी आंत में भोजन नहीं पचता, ये पचता है छोटी आंत में, लेकिन जो बड़ी आंत होता है वो जल को क्या करता है, अवशोषित करता है। ठीक है, तो यहाँ देखिए बड़ी आंत को ही क्या कहते हैं, क्षुद्रांत कहते हैं। बड़ी आंत को क्या कहेंगे, क्षुद्रांत कहेंगे। सॉरी दोस्तों, बड़ी यहाँ पे बड़ी आंत है ना, यानी क्षुद्रांत छोटी आंत को कहते हैं, बड़ी आंत तो यहाँ पे है ही। ठीक है, ये बड़ी आंत है, ये क्षुद्रांत मतलब छोटी आंत है। अब देखिए बड़ी आंत जो होता है, बड़ी आंत में भोजन में उपस्थित जल अवशोषित हो जाता है तथा अपचित भोजन मल के रूप में मलाशय में एकत्रित हो जाता है। और जो मलाशय में एकत्रित होता है आपका, वो गुदा के द्वारा। देखिए गुदा क्या होता है, यहाँ पे होता है ना आपका ये गुदा, सबसे बाहरी भाग ये गुदा होता है। गुदा के द्वारा आपका ये मलाश, यहाँ बगल में मलाशय होता है, या छोटा सा यहाँ पे गुदा होता है, उसके माध्यम से आपका जो मल पदार्थ है गुदा द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ये भोजन के पूरा का पाचन प्रक्रिया था, इसको आप जरूर लिख लीजिएगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछता है फ्रेंड्स कि आपका भोजन कैसे पाचन होता है। तो भोजन का पाचन फ्रेंड्स मुख गुहा से स्टार्ट होता है और ग्रासनाल से होते हुए अमाशय में जाता है, जहाँ का भोजन का पाचन होता है। फिर अमाशय से होते हुए यकृत से आपका पित्तरस और अग्नाशय से अग्नाशयी रस निकलता है, जो आप भोजन के साथ मिलके अब कहाँ पे आ जाता है, छोटी आंत में। और छोटी आंत में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन जो आपके भोजन में उपस्थित होते हैं, सबका पाचन होता है। पाचन होने के बाद यहाँ से क्या होता है कि आपके रक्त जो होता है, खून होता है, उसमें भो, भो, भोजन को लेके आपके विभिन्न शरीर के विभिन्न ऊतक जो होते हैं वहाँ पे पहुँचा दिया जाता है। और जो अपशिष्ट पदार्थ बचे होते हैं उसमें जो आपके भोजन के साथ में आपका जल होता है उसको क्या करता है, बड़ी आंत अवशोषित कर देता है। और जो बड़ी आंत के बाद उसके बाद शेष जो मल पदार्थ बचते हैं वो मलाशय में क्या होता है, इकट्ठा होता है। और यहाँ से यहाँ पे होता है आपका मल गुदा, गुदा द्वार, गुदा द्वार के द्वारा आपका क्या होता है, बाहर, मतलब जो मल होता है, जो अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकल जाता है। ये था आपका पूरा पाचन प्रक्रिया कि आपको कैसा भोजन का पाचन होता है। इसको आप पूरा एक नोट्स की तरह आपको बताएं और चित्र के माध्यम से समझाएं। इसको आप जरूर एक जगह लिख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, इसी प्रकार से प्रत्येक दिन आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बायोलॉजी के कराते रहेंगे। तो आप सभी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आप लिखिए, उसको जरूर लिखिएगा और साथ में बहुविकल्पीय भी प्रश्न आपको साथ में कराएंगे। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।